उठो पुत्र कर हे सूर देव, मेरा प्रणाम स्मिकार कीजिए बताइए मेरे लिए क्या आग्या है पुत्र, कल स्वयम देवराजिंद्र प्रहमन के वेश में तुम्हारे पास आएंगे और तुम से तुम्हारा कवच और कुंडल मांगे वो तुम्होने मत दे रहे ये कैसे संभाव है सूर देव उस समय तो गोई मुझ से मेरे प्राण भी मांग ले तुम्हे में दे दूगा मेरी प्रतिग्या मेरे जीवन चे कहीं बढ़कर तुज अक्षमा कर देजिए सूर देव ओम सूर्य देवाय नमः ओम सूर्य देवाय नमः भिक्षान देही भिक्षान देही भिक्षान देही प्रदाम मुनिवर आदेश दीजिए क्या राचना है आपकी देखो बालक मैं आन्य ब्राह्मनों की तरह तुमसे धंधान्य मांगने नहीं आया हूँ आप जो भी मांगेंगे मैं उससे देने से पीछे नहीं आतूँगा अच्छा तो मुझे तुम्हारे कवज और कुंडल चाहिए पर यह तो मेरे शेरी की ही आँग है मुनिवर आपको चाहिए तो मैं को दूसरे शेस्तर प्यादान कर सकता हूँ नहीं मुझे तुम्हारे कवज और कुंडल ही चाहिए मैंने तो सुना था तुम बड़े दान्दीर हो तो क्या आज एक ब्राह्मन को खाली हाथ भेजोगे अपने द्वार से बिलकुल नहीं जिसमें जो भी मांगा है वो उसे मिला है ब्राह्मन हो या स्वयम देवराज इंडरी ब्राह्मन हुआ हुआ है